आज मैंने अपने पापा से कहा, पापा, you're not ready yet? पापा ने का, नहीं, मुझे टाइब आनने में 5 मिनट लगते हैं. So friends, इस तरह के sentences को English में कैसे बोलते हैं? पता है कि मुझे टाइब आनने में 5 मिनट लगते हैं? या फिर past में अगर हमें बोलना हो उससे सर्च उगलवाने में मुझे 10 मिनट लगे या फिर अगर future में बोलना हो कि मैगी बनाने में तुम्हें 2 मिनट लगेंगे तो friends इस तरह के sentences को हम English में कैसे सुरू करते हैं पता है आईए मैं बताती हूँ इस तरह के sentences को हम start करते हैं it takes से अगर present का sentence होतो it took से अगर past का sentence होतो और it will take से अगर future का sentence होतो जैसे tie बानने में मुझे 5 मिनट लगते हैं it takes me 5 मिनट तू tie a tie उससे सर्च उगलवाने में मुझे 10 मिनट लगे it took me 10 मिनट तू make him speak the truth मैगी बनाने में तूमें 2 मिनट लगेंगे it will take you 2 मिनट तू cook मैगी अब आप एक sentence बनाओ कि ready होने में मुझे 10 मिनट लगेंगे and मुझे comment में बताओ so friends हम सभी कभी कभी ऐसे बोलते हैं देखो जरा manners ही नहीं है इस तरह से हम कभी गुसे में आकर या शौक में आकर बोलते हैं देखो जरा इस तरह के sentences को हम English में शुरू करते हैं look at that इस तरह से जैसे look at that he doesn't have any manners look at that he doesn't have any manners look at that he is driving so rashly देखो जरा कितना fast कितना rash driving कर रहा है एक चीज और हम बोलते हैं उसे देख लो कितना खुश है वो फ्रेंट्स इस वीडियो में जितने भी आप sentences ये देख रहे हैं आपको English translation सीखने को मिल रहा है ये सब आपके daily use sentences हैं आप अपनी daily conversation में ऐसे sentences का use करते हैं तो देखिए एक चीज और हम क्या बोलते हैं उसे देख लो कितना खुश है वो चाहे वो इंसान सामने ना भी हो पर उसकी बात करते हुए हम कहते हैं उसे देख लो कितना खुश है वो इस तरह की sentences को हम शुरू करते हैं लुक एट हिम से अगर लड़की की बात हो रही हो लुक एट हिम अगर लड़की की बात हो रही हो लुक एट हर से लुक एट हिम देखो उसको कितना खुश है वो या फिर लुक एट हर शी सो सक्सेस्फूल उसको देख लो कितनी सक्सेस्फूल है वो एक और चीज हम कहते हैं जब कोई हमारे सामने सज धज कराता है या बहुत तयार हो कराता है तो हम कहते हैं अरे वा देखो जरा इनको बिलकुल पार्टी के लिए रैडी इस तरह के सेंटेंस को हम शुरू करते हैं लुक अट यू से इस तरह बोलकर राइट जैसे लुक अट अब आप एक सेंटेंस बनाओ सेंटेंस है देखो जरा उसे बडो से बात करने की बिलकुल तमीज नहीं है और मुझे कॉमेंट करके बताओ आज की वीडियो में आपने बहुत कुछ सीखा होगा So friends if you want to know more English words and a lot more things then you will have to like, share and subscribe this channel and hit the bell icon so that you can get the notifications earlier than others and friends let this channel be your daily routine मिलते हैं next video में thank you